Hi friends, welcome to IAS Corridor and this is Nitesh Sharma. हम आपके लिए लेके आए लेक्चर नंबर 21 इस geography विद you series का। और चलिए देख लेते हैं आज के लेक्चर में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, यानी कि कंटेंट आज हम देख लेते हैं कि इस लेक्चर में आज हम क्या क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि ह्यूमिडिटी क्या होती है, फिर ह्यूमिडिटी तीन टाइप की होती है, एब्सोल्यूट, रिलेटिव एंड स्पेसिफिक, सबके बारे में पढ़ेंगे। Then we will study about dew point, उसके बारे में बाद इवेपोरेशन देखेंगे। फिर हम पढ़ेंगे फॉर्म्स ऑफ कंडेंसेशन। देखिए आपको पता है कंडेंसेशन से ही आपका क्लाउड बनता है, जिससे कि आपको बारिश यानी कि प्रेसिपिटेशन यानी कि in form of rainfall, snow, sleet और फॉग जो भी आपका होता है वो सब कंडेंसेशन से होते हैं, तो उसके डिफरेंट फॉर्म्स हम पढ़ेंगे। At last we will study clouds, और इस आज के इस लेक्चर में हम क्लाउड्स भी पढ़ने वाले हैं, डिफरेंट फॉर्म ऑफ क्लाउड्स भी हम पढ़ेंगे और डिफरेंट टाइप ऑफ रेनफॉल। देखिए मैं यहाँ पे लिखना मेरे से मिस हो गया शायद, बट आज हम इस लेक्चर के लास्ट में आपके टाइप्स ऑफ रेनफॉल भी पढ़ने वाले हैं। तो चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये अभी हमारा क्लाइमेटोलॉजी का पार्ट ही चल रहा है। अभी तीन चार लेक्चर और होंगे क्लाइमेटोलॉजी में, क्योंकि क्लाइमेटोलॉजी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में जाके, क्लाइमेटोलॉजी के सबसे ज़्यादा आपके क्वेश्चंस आए हैं geography में अभी तक, ठीक है। तो जो पास्ट 10 ईयर्स के आपके क्लाइमेटोलॉजी के पूरे क्वेश्चंस होंगे, जैसे ही ये क्लाइमेटोलॉजी आपका 3-4 लेक्चर्स में खत्म होता है, उसके जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मैं आपके लास्ट 10 ईयर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो होंगे आपके geography के जो प्रीलिम्स में आए हैं और थोड़े बहुत मेंस के भी हम ले लेंगे, तो वो उस लेक्चर में हम आपके एक साथ डाल देंगे। तो चलिए अभी हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि जो वाटर वेपर इन एटमॉस्फेयर, देखिए यहाँ पे हम इवेपोरेशन पढ़ेंगे, कंडेंसेशन पढ़ेंगे, तो उसके लिए वाटर वेपर पढ़ना हमें बहुत जरूरी है कि हमारा एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर कितना पाया जाता है। ये आपका 0 to 4% पाया जाता है by volume of atmosphere, but अगर हम एवरेज देखते हैं तो 2% होता है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। तो अमाउंट ऑफ, देखिए एवरेज तो 2% है, मतलब कहीं भी देखेंगे तो 2% ऑलमोस्ट मिलेगा, लेकिन कहीं पे आपका बहुत कम होता है, जीरो ऑलमोस्ट जीरो होता है, कहीं पे आपका बहुत ज्यादा अप टू 4% होता है। अब जो हमारे पास अमाउंट ऑफ वाटर वेपर है हमारे पास एयर में, उसको हम बोलते हैं ह्यूमिडिटी। I hope आपको ह्यूमिडिटी अब समझ में आ गया। देखिए कुछ एयर होती है, उस एयर की भी कुछ कैपेसिटी होगी वाटर वेपर कंटेन करने की, ठीक है। हम कहते हैं ना आज यार जब बारिश का मौसम आता है तो हम कहते हैं ह्यूमिड बहुत हो गया, चिप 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 हो रहा है, तो उस टाइम में एयर के अंदर मॉइस्चर बहुत होता है, वाटर वेपर ज़्यादा होता है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, और यही जो एयर वाटर वेपर कंटेन करती है अपने अंदर, उसको हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। और ये एक इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया जाता है जिसको हम हाइग्रोमीटर बोलते हैं। वाटर वेपर आपका एब्जॉर्ब करता है रेडिएशन, ये मैंने आपको बताया था, बोथ इनकमिंग जो आपकी सन से आती है लॉन्ग वेव, और जो आपकी ये टेरेस्ट्रियल रेडिएशंस जो आपकी मतलब अर्थ जब रेडिएट करती है तो दोनों की दोनों आपकी जो रेडिएशंस होती हैं वो आपकी ये क्या करती है, आपका एब्जॉर्ब कर लेता है water vapour. Friends I think मैंने यहाँ गलत बोल दिया, जो मैंने आपको बताया था जो इनकमिंग रेडिएशंस होती हैं, शायद मैं लॉन्ग वेव बोल गया हूँ, बट नहीं, जो हमारी सन से जो रेडिएशंस आते हैं जिन्हें अर्थ एब्जॉर्ब करती है वो आपकी शॉर्ट वेव्स होती है, और जो टेरेस्ट्रियल रेडिएशंस होती है यानी कि जो अर्थ हमारी रेडिएट करती है वो आपकी लॉन्ग वेव होती हैं। और देखिए अर्थ का हीट बजट हम आप पहले ही पढ़ चुके हैं और ये उसमें भी क्रूशियल मतलब रोल प्ले करता है। अमाउंट ऑफ वाटर वेपर जो कि प्रेजेंट है डिसाइड करता है quantity of latent heat stored in the atmosphere for development of storms and cyclones. देखिए जब ये वाटर वेपर आपका कंडेंसेशन होता है तो लेटेंट हीट जो आपकी होती है, लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, वो आपकी क्या होती है, रिलीज होती है, और उस हीट के कारण एयर और वार्म हो जाती है और राइज करती है, फिर कंडेंस होती है। तो ये आपका डेवलपमेंट ऑफ स्टॉर्म्स और साइक्लोन्स में भी हेल्प करता है। वाटर वेपर जो एयर में प्रेजेंट होता है उसको हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। चलिए अब डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स देख लेते हैं हम ह्यूमिडिटी के भी। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी देखेंगे। ये होता क्या है, जो actual amount of water vapours है present in the atmosphere is the absolute humidity. मान लीजिए कोई भी एयर है, कोई एक एयर का पैकेट है, ये देखिए ये एक एयर का पैकेट है। अब इस एक टाइम पे ये इस पूरे एयर के पैकेट में कितनी आपकी ह्यूमिड है, कितने वाटर वेपर्स हैं, यानी कि मान लीजिए इसमें आपके 30 यूनिट्स वाटर वेपर्स हैं, ठीक है। हम यूनिट्स में एक्सप्रेस कर रहे हैं, यूनिट्स में आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। इस एयर में आपके कितने हैं, 30 वाटर वेपर्स हैं, तो इसको हम एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी कहेंगे इस एयर पार्सल की, एयर पैकेट की। चलिए, it is the weight of the water vapour per unit volume of air, और ये एक्सप्रेस किसमें किया जाता है, ग्राम पर क्यूबिक मीटर में। The absolute humidity differs from place to place on the surface of the earth. देखिए ये अगर आप ओशंस के ऊपर आप एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी देखेंगे वहाँ ज़्यादा होगा क्योंकि वहाँ एवेपोरेशन ज़्यादा होगी, पानी ज़्यादा मिलता है। अगर आप लैंड के ऊपर जो एयर है उसकी ह्यूमिडिटी देखेंगे, उसमें वाटर वेपर्स देखेंगे कम होगी, ऑब्वियस ही बात है। तो ऐसे इक्वेटर पर ज़्यादा देखने को मिलेगी, पोल्स की तरफ जाएंगे तो वहाँ आपका कम ह्यूमिड एयर देखने को मिलेगी। Ability of the air to hold water vapours depend entirely on its temperature. देखिए टेम्परेचर पर कैसे डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतनी ही एयर की जो वाटर वेपर कंटेनिंग कैपेसिटी होगी वो ज़्यादा होगी आपकी। तो यहाँ कहा गया है कि warm air can hold more moisture than cold air. जितनी ज़्यादा कोल्ड एयर होगी उतने ही वाटर वेपर कम होल्ड करेगी और उतने ही उसकी वाटर जो वेपर कंटेनिंग कैपेसिटी है वो भी कम होगी। फ्रेंड्स अब हमारा दूसरा कंपोनेंट जो ह्यूमिडिटी का है उसे हम बोलते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी। देखिए क्या होता है, percentage of moisture present in the atmosphere as compare to its full capacity at a given temperature is known as relative humidity. देखिए ये जो परसेंटेज है मॉइस्चर की, अब जो आपका प्रेजेंट होगा ना एटमॉस्फेयर में, जो परसेंटेज मॉइस्चर की एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होगी, कंपेयर करेंगे किससे, उसकी फुल कैपेसिटी से एट गिवन टेम्परेचर। चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए ये हमारा कोई फिर दोबारा एक पार्सल है एयर का। अब जो इसकी जो कंटेनिंग कैपेसिटी है ना, फुल कैपेसिटी है, वो है 100 की, वो 100 वाटर वेपर्स आपके कंटेन कर सकती है। कितने, 100 यूनिट ऑफ वाटर वेपर्स। ये पूरी जो एयर का पार्सल है हमारा, ये आपका 100 वाटर वेपर्स कंटेन कर सकता है। इसकी जो फुल कैपेसिटी है, जो ये फुल कैपेसिटी है इसकी 100 है।
ठीक है, अब इसमें मैंने बताया था जब एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी पढ़ रहे थे कि इसके पास कितने 30 वाटर वेपर्स हैं, इसके पास कितने 30 वाटर वेपर्स हैं इसके पास हैं। तो अब क्या होगा, अब हम देखेंगे कि इसकी जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी वो कैसे निकालेंगे हम। देखिए यहाँ ये फॉर्मूला दिया हुआ है direct, actual amount of water vapour in air, यानी कि एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। ठीक है, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी को ऊपर रखेंगे, उसके नीचे क्या है ह्यूमिडिटी एट सैचुरेशन पॉइंट, कि मैक्सिमम वाटर वेपर कितना होल्ड कर सकती है उस टेम्परेचर पे। यानी कि एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या है हमारी 30 है, उस 30 के नीचे हम क्या लगाएंगे 100। 100 क्या है, ये हमारे पास मैक्सिमम है। तो यहाँ पे हमने बताया कि एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी इसकी है 30, तो 30 हमने ऊपर ले लिया, उसके नीचे आ गया आपका 100। और जो 100 है ये क्या है, ये है आपका कि जितनी ह्यूमिडिटी सैचुरेशन पॉइंट पे, यानी कि मैक्सिमम वाटर वेपर जो एयर होल्ड कर सकते हैं गिवन टेम्परेचर पे। ये एयर ने अभी 30 है वाटर वेपर एयर के पास, और एयर कितने होल्ड कर सकती है 100, और इसको मल्टीप्लाई किससे कर देंगे हम 100 से, तो वो क्या आ जाएगा हमारे पास, वो परसेंटेज आ जाएगी, और उस परसेंटेज को क्या बोलेंगे हम, रिलेटिव ह्यूमिडिटी बोलेंगे। तो इसका आंसर क्या आएगा हमारे पास यहाँ पे 30 आएगा। देखिए ठीक है, ये 30 आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी हो जाएगी। अगर देखिए आप कह रहे होगे कि एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी वही है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी वही है, हाँ जी, तो हम एक चीज़ और देख सकते हैं। मान लीजिए कोई एक सैंपल है आपका जिसका आपका 20 है, इसमें 20 वाटर वेपर्स ये इसमें होल्ड कर रखा है, और 50 टोटल ये होल्ड कर सकता है, कैपेसिटी इसकी 50 की है, तो 20 अपॉन 50 इंटू 100 कर देंगे हम। ठीक है, तो इसकी जो कैपेसिटी हो जाएगी वो आपकी हो जाएगी 40%। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी में और इसमें आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे चलते हैं। रिलेटिव ह्यूमिडिटी ग्रेटर होती है आपके ओशंस के ऊपर, लीस्ट होती है कॉन्टिनेंट्स के, मैंने बताया था। देखिए ह्यूमिडिटी जहाँ ग्रेटर होगी वहाँ ये रिलेटिव और आपकी जो एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी है वो भी ज़्यादा होगी। Air containing moisture to its full capacity at a given temperature is said to be saturated. Saturated air हम किसे बोलते हैं? देखिए मैंने अभी आपको बताया था कि एक जो एयर का पैकेट है और उसकी जो मैक्सिमम कैपेसिटी है वो कितनी है, वो है 50 आपकी। ठीक है, और 50 ही उसके पास क्या है, वाटर वेपर प्रेजेंट है। ठीक है, मैक्सिमम इसकी कैपेसिटी क्या है 50 है, और 50 ही इसके पास, इस एयर के पैकेट के पास वाटर वेपर्स हैं इसके अंदर, यानी कि इसकी जो ह्यूमिडिटी होगी वो फुल है, तो इसे हम बोलेंगे फुली सैचुरेटेड। जितना इसकी कैपेसिटी थी उतना वाटर वेपर इसके पास है, तो इसे बोलते हैं हम फुली सैचुरेटेड, या फिर humidity of the saturated air is 100%। चलिए आगे चलते हैं। अभी देखिए रिलेटिव ह्यूमिडिटी या ह्यूमिडिटी कैसे चेंज हो सकती है, कि एक दो तरीके हैं। देखिए या तो हम उसमें ज़्यादा मॉइस्चर ऐड कर दें थ्रू इवेपोरेशन, ठीक है, उसकी इंक्रीज करके उसकी एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। जैसे मानिए पहले यहाँ पे 30 था आपका, 30 इसने कर रखा था और इसकी जो टोटल कैपेसिटी थी वो थी 100। अब इसमें हमने और इवेपोरेशन हो गई और प्लस 20 आ गए, तो जो टोटल एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी हो गई इसकी वो हो गई 50, तो इंक्रीज कर दिए सिंपल। फिर उसका टेम्परेचर चेंज कर देते हैं by changing the saturation point. देखिए अगर कोई एयर का पैकेट है उसका टेम्परेचर हम इंक्रीज कर देते हैं तो उस एयर की कैपेसिटी भी बढ़ जाती है ज़्यादा वाटर वेपर होल्ड करने की, जितने उसने पहले होल्ड कर रखे थे उससे। ठीक, अगर हम टेम्परेचर में डिक्रीज कर देते हैं तो जो कैपेसिटी है आपकी एयर की वाटर वेपर होल्ड करने की वो भी डिक्रीज हो जाएगी। तो ये समझ आ रहा है आपको? तो ये दो तरीके हैं जिनसे हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी को कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए अभी आपका ड्यू पॉइंट क्या होता है। देखिए बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो मैंने आपके पढ़ने के लिए छोड़ी हैं, बट आप यहाँ देखिए temperature at which saturation occurs in a given sample of air is dew point. यानी कि ड्यू पॉइंट कब अकर करता है? ड्यू पॉइंट अकर करता है जब वो ह्यूमिडिटी उसकी 100% होती है। यानी कि इस जो ये आपकी एयर है यहाँ पे आपका 100 वाटर वेपर्स हैं और 100 ही इसकी क्या है, वाटर वेपर कैरिंग कैपेसिटी है। ये 100 वाटर वेपर ही कैरी कर सकती है और ऑलरेडी 100 यहाँ पे है। तो इसको ये कौन सी, ये जो टेम्परेचर होगा इस एयर का वो क्या होगा, वो ड्यू पॉइंट हो जाएगा। देखिए जिस टेम्परेचर पे जो कोई एयर है उसका सेचुरेशन हो जाता है या उसकी जो ह्यूमिडिटी वो 100% हो जाती है कि जितनी उसकी कैपेसिटी होती है उतने वाटर वेपर वो ऑलरेडी होल्ड कर लेती है, उस टेम्परेचर पे वो ड्यू पॉइंट कहते हैं। उस टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं, एयर क्या ड्यू पॉइंट कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब फ्रेंड्स आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या होती है? देखिए it is expressed as the weight of water vapour per unit weight of air. Specific humidity को समझिए, ये आपका यूनिट ऑफ वेट्स में मेजर किया जाता है, यूजुअली ग्राम पर किलोग्राम, यानी कि जितना की वेट है आपका वाटर वेपर का per unit weight of air. कि देखिए per unit weight of air देखेंगे उसके अंदर से जितना वाटर वेपर का वेट होगा वो क्या हो जाएगा आपका, वो आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी हो जाएगी। और जो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है वो इफेक्ट नहीं होती बाय चेंज इन प्रेशर और टेम्परेचर, उतनी ही रहती है। Absolute humidity and relative humidity ये तो आपके वेरिएबल हैं, चेंज होती रहती है, टेम्परेचर से इंक्रीज हो गया डिक्रीज हो गया तो एब्सोल्यूट रिलेटिव चेंज हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद अगर हमने एडिशन करा दी मॉइस्चर की तो भी चेंज हो जाएंगी, जबकि जो आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है वो आपकी कांस्टेंट रहती है, चेंज नहीं होती। याद रखना फ्रेंड्स, ये आपको पूछा जा सकता है, आपके ऑप्शंस में डाल देंगे, बताइए कि कौन कौन सी स्टेटमेंट सही है, तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी सही है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए हमने ह्यूमिडिटी के बारे में सारा कुछ पढ़ लिया है, अब हम पढ़ेंगे एवेपोरेशन। देखिए एवेपोरेशन क्या है, आपको पता है जब वाटर ट्रांसफॉर्म हो जाता है लिक्विड से गैसियस स्टेट में वो एवेपोरेशन होती है, सबने पढ़ा होगा छोटी छोटी क्लासेस में है। हीट, और मेन कॉज क्या होता है एवेपोरेशन का, हीट। देखिए यहाँ कोई क्या है, ये कोई ओशन है आपका, ऊपर सन की रेज आ रही है, जब सन की रेज आएंगी वाटर क्या होगा, हीट होगा, हीट होके ऊपर जाएगा इन फॉर्म ऑफ गैस यानी कि वाटर वेपर्स की फॉर्म में, और वो क्या होती है, वही एवेपोरेशन होती है। चलिए, movement of air replaces the saturated layer with the unsaturated layer, hence the greater movement of air the greater is the evaporation. देखिए एक बात याद रखिएगा, जितनी ज्यादा मूवमेंट होती है एयर की, आपकी एयर जितनी मूविंग होगी तो एवेपोरेशन भी उतनी ही ज्यादा होगी। मान लीजिए ये फिर से आपका ओशन है, यहाँ पे आपकी एयर चल रही है। देखिए पहले जो आपकी एवेपोरेशन हुई है पहले यहाँ पे कोई एयर थी, अब वो फुली सैचुरेटेड हो गई है, वाटर वेपर जितना वो कंटेन कर सकती थी उतने आ गए हैं इसमें थ्रू इवेपोरेशन, ठीक है। अब ये एयर इस वाले पैकेट को, एयर इधर फ्लो कर रही है, इस वाले पैकेट को इधर ले जाएगी, तो यहाँ पे आपका दूसरा वाला पैकेट आ जाएगा, फिर और इवेपोरेशन होगी। तो इस वजह से यहाँ पे इवेपोरेशन भी ज़्यादा होती है अगर एयर मूव करती है तो। अब इवेपोरेशन को कौन कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं देख लेते हैं। अमाउंट ऑफ वाटर अवेलेबल, जैसे कि सी पे जो ओशन है इवेपोरेशन ज़्यादा होगी, लैंड पे इवेपोरेशन कम होगी। टेम्परेचर, ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो इवेपोरेशन अच्छी खासी होगी, कम टेम्परेचर होगा तो कम होगी। रिलेटिव ह्यूमिडिटी अभी मैंने आपको पहले समझाया हुआ है, ठीक है। जो आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वहां पे कैसे आपको सबको पता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी अगर ज़्यादा है, ठीक है, तो इवेपोरेशन कम होगी, कम है तो ज़्यादा होगी। Area of evaporating surface, area भी देखा जाता है भाई, लैंड ओशन वाटर भी तो होना चाहिए, लेक्स पे रिवर्स पे ज़्यादा होगी, ठीक है। आपका जो प्लेन सरफेस है, आइस है, वहाँ कम होगी। उसके बाद विंड स्पीड, मैंने अभी बताया कि जो विंड है वो रिमूव कर देती है saturated air from the evaporating surface और उसके पास ड्राई एयर ले आती है, which favours more evaporation. अभी अभी एक्सप्लेन किया पीछे। Rate of evaporation is always greater over fresh waters than salt water. याद रखना कि जो आपका फ्रेश वाटर लेक्स होंगी, जो रिवर्स होंगी, वहां जो रेट ऑफ इवेपोरेशन है वो ज्यादा होगी किससे, ओशन से, क्योंकि ओशन में सॉल्टी वाटर होता है आपका। अब जो एयर प्रेशर है आपका friends, evaporation is also affected by atmospheric pressure. Atmospheric pressure से इफेक्ट होती है इवेपोरेशन, जितना वो एग्जर्ट हो रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर किस पे, इवेपोरेटिंग सरफेस पे, ठीक है। Lower pressure over open surface of the liquid results in higher rate of evaporation, ठीक है फ्रेंड्स, समझ आया। लोअर प्रेशर से ज्यादा एवेपोरेशन होगी और कम <coughs> सॉरी और ज्यादा प्रेशर होगा तो कम एवेपोरेशन होगी। चलिए अब हम पढ़ लेते हैं कंडेंसेशन के बारे में, क्योंकि हम बहुत सारी चीजें कंडेंसेशन में पढ़ने वाले हैं। जो ट्रांसफॉर्मेशन है हमारा वाटर वेपर्स इनटू वाटर, देखिए वाटर से वाटर वेपर बने इवेपोरेशन से, अब दोबारा वाटर वेपर से वाटर बन रहा है, उसको बोलते हैं हम कंडेंसेशन। जो कंडेंसेशन कैसे होता है, कंडेंसेशन जब होता है वाटर वेपर से वाटर कन्वर्ट होता है तो लॉस ऑफ हीट होता है, उसे बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन। देखिए जब हमारी कोई भी मॉइस्ट एयर है वो कूल होती है, it may reach a level when its capacity to hold water vapour ceases, यानी कि जब किसी भी एयर के पैकेट की जितनी उसकी कैपेसिटी है उतने वाटर वेपर्स उसने होल्ड किए हुए हैं, यानी कि सैचुरेटेड हो गई है, 100% उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, ड्यू पॉइंट पहुंच गया है। ड्यू पॉइंट मैंने आपको बताया था क्या होता है कि जिस टेम्परेचर पे आपकी एयर फुली सैचुरेट हो जाए, 100% ह्यूमिडिटी हो जाए उस एयर में, उस टेम्परेचर को हम ड्यू पॉइंट बोलते हैं। तो जो एक्सेस वाटर होता है, देखिए जब आपकी 100% हो गई, आपकी क्या ह्यूमिडिटी हो गई, ड्यू पॉइंट रीच हो गया, सैचुरेटेड हो गई, अब जो एक्सेस वाटर वेपर्स होंगे ना वो आपके कंडेंस हो जाएंगे लिक्विड फॉर्म में। क्या होता है, excess water vapours liquid form में कंडेंस हो जाते हैं। अगर ये डायरेक्टली कंडेंस होता है इनटू सॉलिड फॉर्म, ये वाटर वेपर्स डायरेक्टली अगर कंडेंस हो जाते हैं सॉलिड फॉर्म में, तो उस प्रोसेस को हम सब्लिमेशन बोलते हैं। ठीक है, समझ में आ गया ये कैसे होता है। Free air condensation results from cooling around very small particles termed as hygroscopic condensation nuclei. देखिए हमारा बहुत ज्यादा हो जाएगा, ऑप्शन की तरफ पहुंच जाएंगे अगर मैं आपको पूरा क्लाउड फॉर्मेशन कैसे होता है कि छोटे छोटे हमारे पास पार्टिकल्स होते हैं किसके, चलिए मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ एक मिनट के लिए। जो पार्टिकल्स हैं हमारे पास डस्ट के जैसे स्मोक, पोलन एंड सॉल्ट, ये सारे पार्टिकल्स हमें कहाँ मिलते हैं फ्रेंड्स? ये सारे पार्टिकल्स हमें एनवायरनमेंट में मिल जाएंगे इजीली। इनको हम हाइग्रोस्कोपिक कंडेंसेशन न्यूक्लियाई बोलते हैं, क्योंकि जो हमारे पास वाटर वेपर का कंडेंसेशन होता है इनटू वाटर, वो इन्हीं पार्टिकल्स के ऊपर होता है। अब जैसे आपने कोई अपना पूरा एटम देखा है, उस एटम के अंदर एक न्यूक्लियस होता है, ठीक है, वो न्यूक्लियस उसका सेंट्रल पार्ट होता है। ऐसे ही ये जो डस्ट हाइग्रोस्कोपिक जो कंडेंसेशन न्यूक्लियाई है, ये भी ऐसे ही सेंट्रल इस न्यूक्लियस की तरह एक्ट करते हैं, और न्यूक्लियस के ऊपर आपकी क्या होती है, वाटर वेपर की कंडेंसेशन होती है, क्योंकि ये क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। जो ये जो हाइड्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई डस्ट है, स्मोक है, पोलन ग्रेन्स है, ये एक मतलब एनवायरनमेंट में होते हैं, और इनके ऊपर वाटर ड्रॉपलेट को क्या मिल जाता है, सरफेस मिल जाता है, और इसके ऊपर आपकी जो वाटर ड्रॉपलेट है, वाटर जो है वो मतलब वेपर है, वो कंडेंस होकर वाटर की फॉर्म में इसके ऊपर आ जाता है। और फिर क्या होता है कि इसके ऊपर और सारी बहुत सारी वाटर ड्रॉपलेट्स आती रहती है और ये बहुत बड़ा हो जाता है, ठीक है। अब कुछ टाइम बाद क्या होगा कि जो वाटर है इसके चारों अराउंड इसके चिपक गया है, ठीक है। अब कुछ टाइम बाद ये उसको होल्ड नहीं कर पाएगा, इसकी जो कैपेसिटी है वाटर ड्रॉपलेट्स को होल्ड करने की वो नहीं कर पाएगा, और वो वाटर ड्रॉपलेट्स नीचे फॉल करने लगेंगे, जिसकी वजह से हमारी रेनफॉल होती है। चलिए मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, बट इतना ही बताना था तो मैंने बता दिया, ठीक है। अब ये हमारे पास मैंने आपको ये बताया गुड न्यूक्लियाई होते हैं क्योंकि एब्जॉर्ब करते हैं वाटर को। कंडेंसेशन ऑल्सो टेक्स प्लेस जब मॉइस्ट एयर आपकी कॉन्टेक्ट में आती है विद सम कोल्डर ऑब्जेक्ट, ठीक है। और it may also takes place when the temperature is close to dew point. देखिए ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट मैं आपको यहाँ नहीं क्लियर करूंगा, जब हम डिफरेंट फॉर्म ऑफ कंडेंसेशन पढ़ेंगे, स्लीट वगैरह हम पढ़ेंगे जब, तो आपका ये पॉइंट वहां क्लियर हो जाएगा, क्योंकि जो कंडेंसेशन होगी अब कैसे होगी, जब आपकी एयर, मॉइस्ट एयर कॉन्टेक्ट में किसकी आएगी, कुछ कोल्डर ऑब्जेक्ट के कॉन्टेक्ट में आ जाती है, तो वहां क्या होता है, आपका कंडेंसेशन हो जाती है इन फॉर्म ऑफ सॉलिड। चलो वो आगे पढ़ाते हैं हम, ठीक है। और ये जब कब होती है, जब टेम्परेचर क्लोज होता है उसके ड्यू पॉइंट के। देख लेते हैं वन बाय वन करके। अब यहाँ पे कुछ कंडीशंस है कि कंडेंसेशन कब कब टेक प्लेस करेगी। पहला देखिए कि when the temperature of air is reduced to dew point. देखिए जो टेम्परेचर है ना एयर का, वो ड्यू पॉइंट पे आ जाए with its volume remaining constant, और उसकी जो वॉल्यूम है वो कांस्टेंट रहे। कैसे, एडियाबैटिकली। देखिए मैंने आपको लास्ट टू लास्ट लेक्चर में बताया था कि जब आपकी एयर, वार्म एयर जब राइज करती है, ऊपर जाके कूल करती है, कैसे, एडियाबैटिकली कूल करती है, क्या हीट रिलीज करके, और जो वो हीट रिलीज होती है वो दोबारा उस एयर को वार्म कर देती है और दोबारा एयर को राइज कराती है। अब दूसरा देखिए, दूसरा कैसे होता है, when both the volume and the temperature are reduced, जब एयर की वॉल्यूम भी रिड्यूस कर दें हम और उसका टेम्परेचर भी रिड्यूस कर दें। यहाँ क्या रिड्यूस किया था, यहाँ खाली हमने टेम्परेचर से रिड्यूस कर दिया था, ठीक है, यहाँ हमने दोनों की दोनों रिड्यूस कर दी तो भी कंडेंसेशन हो जाएगा। फिर moisture is added to the air through evaporation, ज्यादा मॉइस्चर ऐड कर देंगे तो 100% ह्यूमिडिटी हो जाएगी, जो एक्स्ट्रा उसमें आपका मॉइस्चर होगा, वाटर वेपर्स होंगे होल्डिंग कैपेसिटी से ज्यादा एयर की, वो आपके क्या हो जाएंगे, कंडेंस होने लगेंगे। अभी हमने पढ़ा है आफ्टर कंडेंसेशन जो वाटर वेपर है और the moisture है एटमॉस्फेयर में, ये आपका कौन से फॉर्म्स लेते हैं, dew, frost, fog and clouds, ये सारे हम पढ़ने वाले हैं। Condensation takes place when the dew point is lower. ये देखिए ये सबसे आपका इंपॉर्टेंट है।
ये वाला पार्ट आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंडेंसेशन कब होती है? जब ड्यू पॉइंट लोअर है than the freezing point as well as higher than the freezing point. बस ये चीज याद रखिएगा कि ड्यू पॉइंट या तो कम होगा फ्रीजिंग पॉइंट से तो भी कंडेंसेशन हो जाएगी, ड्यू पॉइंट हायर होगा फ्रीजिंग पॉइंट से तो भी कंडेंसेशन हो जाएगी। ये इन सारे के एग्जाम्पल हम अभी देखेंगे। और ये सारा तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे अगर हम टेम्परेचर एयर का रिड्यूस कर देते हैं ड्यू पॉइंट तक, ड्यू पॉइंट क्या होता है? जहाँ पे एयर आपकी फुली सेचुरेट होती है उस टेम्परेचर को हम ड्यू पॉइंट बोलते हैं। जिस टेम्परेचर पर एयर आपकी फुली सेचुरेट हो जाएगी यानी कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी 100% हो जाएगी, या फिर दोनों वॉल्यूम और टेम्परेचर चेंज करते हैं या फिर उसमें मॉइस्चर ऐड करा दे थ्रू इवेपोरेशन। चलिए आगे चलते हैं, डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कंडेंसेशन अब हम देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स यहाँ देखिए, ये देखिए ड्यू पॉइंट। ड्यू क्या कहता है? जब मॉइस्चर जो होता है हमारे पास, देखिए जो एयर में मॉइस्चर होगा अगर वो डिपॉजिट हो जाता है in form of water droplets, पानी की बूंदों में डिपॉजिट हो जाता है, किस पे? On cooler surfaces of solid objects rather than a nuclei in the air above. अभी हमने जो पहले बात की थी हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई की बात की थी, तो वो सारे एयर में होता है, क्लाउड्स फॉर्म करते हैं और ऐसे बारिश होती है, ठीक है। बट यहाँ पे सरफेस की बात कर रहा है, सॉलिड ऑब्जेक्ट्स की, जैसे कि आपके स्टोन्स हो गए, ग्लास ब्लेड्स हो गए, plant leaves, it is known as dew. इस फिगर में आप देख पा रहे होंगे, आप कभी गाँवों में गए होंगे, खेतों पे गए होंगे, फील्ड्स में गए होंगे, पेड़ों पे, या फिर शहरों में भी देखा होगा, बट मुश्किल है थोड़ा। तो देखिए मैंने तो देखा है यहाँ पे, देखिए जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं ये क्या हो जाती है, ये आपके जो कूलर ऑब्जेक्ट्स है ये हमारे पास, अब ग्रास के ब्लेड्स हो गए, स्टोन्स हो गए, वहां जाके ये क्या हो जाता है, डिपॉजिट हो जाते हैं in form of water droplets. इसको हम बोलते हैं ड्यू। और ये एक फॉर्म है कंडेंसेशन का कि वाटर कंडेंस हो गया किस पे, कूलर ऑब्जेक्ट के ऊपर। आइडियल कंडीशन इसके लिए क्या होती है ड्यू के फॉर्मेशन के लिए? क्लियर स्काई होना चाहिए जी, काम एयर होनी चाहिए, अगर एयर चलती हुई होगी तो नहीं होगा। हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी चाहिए, कोल्ड एंड लॉन्ग नाइट्स होनी चाहिए, ठीक है। अब मेन जो चीज है ड्यू की फॉर्मेशन के लिए नेसेसरी है कि ड्यू पॉइंट अबव होना चाहिए फ्रीजिंग पॉइंट से। फ्रीजिंग पॉइंट अगर आपका 0 डिग्री सेल्सियस है तो ड्यू पॉइंट इससे क्या होना चाहिए, ड्यू पॉइंट इससे ज्यादा होना चाहिए। और ड्यू पॉइंट क्या होता है कि जिस टेम्परेचर पे आपकी एयर फुली सैचुरेटेड हो जाती है उसको हम बोलते हैं ड्यू पॉइंट। और ड्यू में ड्यू जो फॉर्म ऑफ कंडेंसेशन है ड्यू, उसमें जो ड्यू पॉइंट होगा वो अबव होगा फ्रीजिंग पॉइंट के। चलिए अब आगे चलते हैं। तो फ्रेंड्स अब ये जो सेकेंड फॉर्म है आपकी, ये क्या है, ये है आपका फ्रॉस्ट। क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलेंगे हम फ्रॉस्ट। देखिए यहाँ पे मैं ऊपर लिख रहा हूँ, मैं हेडिंग लिखना भूल गया था, सॉरी उसके लिए, बट अब हम कर रहे हैं आपका फ्रॉस्ट, ठीक है। तो फ्रॉस्ट क्या होता है, फ्रॉस्ट आपका कोल्ड सरफेस पे फॉर्म होता है जब आपकी condensation takes place below freezing point, यानी कि 0 डिग्री सेल्सियस के नीचे। और देखिए यहाँ पे और क्या है कि dew point is at और बिलो the freezing point. या तो ड्यू पॉइंट आपका 0 डिग्री सेल्सियस हो, फ्रीजिंग पॉइंट क्या है आपका, आपका 0 डिग्री सेल्सियस, या तो ड्यू पॉइंट आपका 0 डिग्री सेल्सियस हो या ड्यू पॉइंट उससे भी नीचे हो, तो जो आपकी कंडेंसेशन होगी वो इन फॉर्म ऑफ आइस होगी।
यहाँ देख पा रहे हैं आपको आइस दिख रही है ट्री की ब्रांचेस पे, तो इसको हम कहते हैं फ्रॉस्ट। भाई आइस जम गई है पेड़ों पे, और बहुत सारी जगह देखो टीवी में न्यूज में बहुत बार दिखाते रहते हैं। Excess moisture is deposited in the form of minute ice crystals instead of water droplet. Dew में आपके वाटर ड्रॉपलेट्स थे, लेकिन यहाँ आपके क्या है, फ्रॉस्ट में। ये देखिए हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं, फ्रॉस्ट के बारे में पढ़ रहे हैं। ये भी एक फॉर्म है कंडेंसेशन का, ठीक है। अब जो यहाँ पे मॉइस्चर है, एक्सेस मॉइस्चर है, वो आपका कहाँ डिपॉजिट हुआ है, वो आपका डिपॉजिट कोल्ड सरफेस पे हुआ है, और किसकी फॉर्म में, आइस क्रिस्टल की फॉर्म में डिपॉजिट हुआ है। ड्यू में वाटर ड्रॉपलेट्स थी, यहाँ पे आइस क्रिस्टल था। यहाँ पे डिफरेंट क्या है, यहाँ पे जो आपका ड्यू पॉइंट है वो आपका है तो बिल्कुल बराबर है फ्रीजिंग पॉइंट के या उससे कम है, और ड्यू में फ्रीजिंग पॉइंट से ज्यादा था ड्यू पॉइंट। और जो आइडियल कंडीशंस होती हैं इसके बनने के लिए ये होती हैं, air temperature must be at or below the freezing point की जो एयर का टेम्परेचर है जो फुली सैचुरेटेड है उसका जो टेम्परेचर है यानी कि जो ड्यू पॉइंट है वो या तो फ्रीजिंग पॉइंट पे हो या फिर उससे कम हो। चलिए फ्रेंड्स अब हम पढ़ते हैं फॉग के बारे में। देखिए अब फॉग में क्या होता है, जब हमारा जो टेम्परेचर है एयर मास का जो कंटेन करता है large quantity of water vapours, ठीक है। अब हमारे पास कोई एयर मास है, ये हमारे पास एयर मास है, ठीक है। इसका टेम्परेचर क्या करेगा, सडनली फॉल कर जाए, सडनली डिक्रीज कर जाए, इस एयर मास का टेम्परेचर सडनली डिक्रीज कर जाए और इसके पास बहुत सारे वाटर वेपर्स हैं। अगर ये टेम्परेचर आपका सडनली डिक्रीज कर जाता है, ठीक है, मान लीजिए पहले इसकी जो कैपेसिटी थी, इस एयर मास की वो 100 वाटर वेपर की यूनिट्स कंटेन करने की थी कि ये इतनी कर सकता है भाई, इसकी कैपेसिटी 100 की है, 100 वाटर वेपर्स की है। बट अब टेम्परेचर सडनली ड्रॉप कर गया है, और मैंने आपको बताया था जब टेम्परेचर डिक्रीज करेगा तो उस एयर पैकेट की या एयर पार्सल की जो आपकी कैपेसिटी होगी वाटर वेपर्स को होल्ड करने के लिए वो भी आपकी डिक्रीज कर जाएगी। अब ये एकदम सडनली टेम्परेचर डिक्रीज किया तो इसकी कैपेसिटी मान लीजिए अराउंड 50 हो गई। अब जो एयर है आपका जो एयर पैकेट है पहले इसकी 100 थी बट अब सडनली टेम्परेचर ड्रॉप कर गया, अब इसकी जो आपकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी हो गई, वाटर वेपर होल्डिंग कैपेसिटी हो गई, वो आपकी 50 पे पहुंच गई 100 से। तो जो अब एक्सेस में 50 वाटर वेपर्स है उनका क्या होगा, उनकी हो जाएगी condensation will take place within itself on fine dust particles. और ये कंडेंसेशन कहाँ होगी, ये फाइन जो डस्ट पार्टिकल्स आपको एटमॉस्फेयर में मिलते हैं उड़ते हुए हमको कई बार नजर भी आते हैं, तो ये कंडेंसेशन जो एक्स्ट्रा अब जो आपकी 50 ड्रॉपलेट्स बची हैं वो वहां हो जाएगी। चलिए एक बार और समझ लीजिए। देखिए क्या होता है जब आपका टेम्परेचर, कोई भी एयर मास है आपका, एक बार और समझाता हूँ, एयर मास है, इसकी कितनी कैपेसिटी है, इसकी कैपेसिटी है जी 100। क्या कैपेसिटी है इसकी, कैपेसिटी है 100 वाटर वेपर्स कंटेन करने की। किस टेम्परेचर पे, मान लीजिए कोई टेम्परेचर है T1, ठीक है। अब इसका टेम्परेचर क्या कर दिया, एकदम से डिक्रीज कर दिया, टेम्परेचर T2 ले आए इसका, ठीक है, टेम्परेचर डिक्रीज हो गया, बहुत कम हो गया। अब इसकी कैपेसिटी क्या होगी, 100 से जैसे टेम्परेचर हमारा डिक्रीज होता है तो जो वाटर वेपर कंटेनिंग जो कैपेसिटी होती है किसी भी एयर पैकेट की वो डिक्रीज हो जाती है। अब इसकी हो गई कितनी, 50। अब इसमें तो 100 की थी और इसमें मान लीजिए 100 भी है, कितने हैं इसमें? अराउंड 90 वाटर वेपर्स। चलो हमने मान लिया अच्छे खासे वाटर वेपर्स है, 90 वाटर वेपर्स है, ठीक है। इसमें कितने वाटर वेपर्स हैं? इसमें है आपके 90 वाटर वेपर्स प्रेजेंट है। 100 इसकी कैपेसिटी थी, टेम्परेचर एकदम से डिक्रीज हो गया, अब इसकी कैपेसिटी रह गई 50, तो जो 40 बचेंगे क्या होगा, 40 जो वाटर वेपर्स बचेंगे वो कंडेंस हो जाएंगे किसके ऊपर, जो फाइन डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनके ऊपर कंडेंस हो जाएंगे और उसी से आपका फॉग बनता है। सो फॉग क्या होता है? क्लाउड होता है with it base at और वेरी नियर the ground. देखिए आप विंटर्स में बहुत ज्यादा फॉग देखते हैं। Because of the fog और मिस्ट जो विजिबिलिटी होती है वो पुअर हो जाती है और जीरो हो जाती है बिल्कुल। फॉग में बहुत सारे एक्सीडेंट्स होते हैं, आपको भी पता है। Urban and industrial centre smokes provide plenty of nuclei which help the formation of fog and mist. जो इंडस्ट्रियल सेंटर्स होते हैं वहाँ पॉल्यूटेंट्स होते हैं, उनके बहुत बहुत स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं स्मोक के, वहाँ पे वो न्यूक्लियाई बहुत ज़्यादा प्रोवाइड कर देते हैं और यहाँ पे फॉग आपका हो जाता है। अब देखिए हम डिफरेंट टाइप्स के फॉग की बात करेंगे, ठीक है। फॉग कैसे बनता है वो बस समझने वाला चीज़ थी। रेडिएशन फॉग होता है, ये कैसे होता है? Results from radiation, cooling of ground and adjacent air. देखिए अगर आपके ग्राउंड की कूलिंग हो जाती है और उसके जो आसपास की एयर है उसकी कूलिंग हो जाती है तो आपका कंडेंसेशन टेक्स प्लेस। कि टेम्परेचर क्या कर गया जी, टेम्परेचर उस एयर का डिक्रीज कर गया। अब जो उस टेम्परेचर का डिक्रीज कर गया उसकी जो सेचुरेशन जो कैपेसिटी होगी एयर की, water vapours holding capacity होगी वो कम हो जाएगी और उसमें उससे ज्यादा जो एक्सेस वाटर वेपर्स होंगे वो कंडेंस कर जाएंगे और आपका जो फॉग होगा वो बहुत ज्यादा थिक नहीं होते हैं। ये आपका विंटर्स में देखने को मिलता है, इसको बोलते हैं radiation fog. Fogs formed by the condensation of warm air when it moves horizontally over a cold surface. ये भैया कोई आपका कोल्ड सरफेस है, यहाँ पे अब कोई एयर आई है, ठीक है, और ये वार्म है, कोल्ड सरफेस के ऊपर गई तो क्या हो गया, कंडेंसेशन हो जाएगी। कंडेंसेशन और वैसा फॉग को क्या बोलते हैं हम, एडवेक्शनल फॉग बोलते हैं। ये फॉग्स आपके थिक होते हैं, परसिस्टेंस, और ये कहाँ होते हैं, ये occur over warm and cold water mixing zones in oceans. Friends आपका न्यू फाउंडलैंड में एक फिशिंग ग्राउंड है, वहां आपका जो वार्म वाटर करंट है वो नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, कोल्ड वाटर करंट आपका नीचे ऊपर से नीचे की तरफ आता है, और जब ये वार्म और कोल्ड वाटर करंट यहाँ पे मीट करते हैं, मिक्स करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, आपका फॉग बन जाता है न्यू फाउंडलैंड में, और यहाँ पे बहुत सारे शिप्स का एक्सीडेंट वगैरह भी हुआ है। देखिए अब क्या होता है, अब आपका है फ्रंटल और प्रेसिपिटेशन फॉग। ये फ्रंटल मतलब फ्रंट तो आप पढ़ चुके हैं, और प्रेसिपिटेशन देखिए कैसे होता है, produce due to the convergence of warm and cold air mass. देखिए वार्म एयर मास इधर से आ रहा है, कोल्ड एयर मास इधर से आ रहा है, ठीक है, बीच में बन गया फ्रंट। वार्म एयर क्या हो गई, वार्म एयर ऊपर चली गई। जब वार्म एयर ऊपर चलेगी यहाँ आप क्या हो सकता है, बादल बन जाएगा, प्रेसिपिटेशन हो जाएगी। When warm air mass is pushed under by the heavier cold air mass, ठीक है, उसको नीचे अपने दबा लेता है, तो क्या होता है, आपका फ्रंटल और प्रेसिपिटेशन फॉग बनता है। Precipitation in warm air mass condenses to produce fog at the boundary of the two air masses, और इनको हम फ्रंटल और प्रेसिपिटेशन फॉग कहते हैं। फॉग में जो विजिबिलिटी होती है वो लेस देन 1 किलोमीटर होती है फ्रेंड्स। फ्रंटल और प्रेसिपिटेशन फॉग का याद रखना, जो वार्म एयर मास है वो आपका कोल्ड एयर मास के नीचे चला जाता है और उसकी वजह से आपके ग्राउंड के आसपास क्या हो जाता है, फॉग आपका बन जाता है, उसे फ्रंटल और प्रेसिपिटेशन फॉग कहते हैं।
मिस्ट देखिए फ्रेंड्स, मिस्ट क्या होता है आपका, जो डिफरेंस होता है between mist and fog, that mist contain more moisture than fog. याद रखना मिस्ट में मॉइस्चर ज्यादा होता है, मिस्ट में गीलापन ज्यादा होता है। In mist each nuclei contain a thicker layer of moisture. जो न्यूक्लियाई कौन होंगे आपके, डस्ट पार्टिकल्स होंगे, स्मोक पार्टिकल्स होंगे, तो वहां पे ज्यादा थिकर लेयर मॉइस्चर की होगी, इसी वजह से वहां ज्यादा मॉइस्चर होता है फॉग से। Mist are frequent over mountains, क्योंकि जो राइजिंग वार्म एयर होती है अप the slopes वो आपके कोल्ड सरफेस पे मिलती है और क्या हो जाता है, मिस्ट फॉर्म हो जाता है, कंडेंसेशन हो जाता है in form of mist. Mist क्या है, is also found by water droplets. तो जो मिस्ट है हमारा वाटर ड्रॉपलेट से बनता है, बट विथ लेस मर्जिंग और कोलेसिंग। जो आपका मिस्ट है ना वो वाटर ड्रॉपलेट से ही बनता है, पर ये कम डेंस होती हैं, ठीक है। फॉग में जितना डेंस होती है वाटर ड्रॉपलेट्स उतनी यहाँ डेंस नहीं होती हैं, बट मॉइस्चर यहाँ ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। अब मिस्ट लेस डेंस होती है और जल्दी डिसिपेट हो जाती है, फॉग से जल्दी डिसिपेट हो जाती है। फॉग्स हमारे ड्राई होते हैं, मिस्ट हमारे पास ज़्यादा मॉइस्चर होता है, and they are prevalent where warm currents of air comes in contact with cold currents. Fog की बात कर रहे हैं। मिस्ट विजिबिलिटी आपके 1 किलोमीटर से ज़्यादा होती है, but less than 2 kilometre. Fog में 1 किलोमीटर से कम होती है विजिबिलिटी, और कभी कभी तो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, ये मिस्ट का आपका मैंने इमेज दिखाई हुई है। फॉग आप सबको पता है बहुत कम विजिबिलिटी हो जाती है फॉग में, तो कभी कभी 100 मीटर की भी विजिबिलिटी नहीं रहती है। चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं हेज की। देखिए ये आपका हेज क्या होता है, ये ट्रेडिशनली एक इंपॉर्टेंट फिनोमिना है। यहाँ पे डस्ट, स्मोक और जो दूसरे अदर ड्राई पार्टिकल्स हैं वो ऑब्सक्योर कर देते हैं क्लैरिटी ऑफ the sky. देखिए धुंधला धुंधला दिख रहा है ना, मतलब आप अच्छे से नहीं देख पाते हैं। अभी आपने रिसेंट में सुना होगा कि आप चंडीगढ़ गए हो, कभी चंडीगढ़ विजिट करा है तो चंडीगढ़ से आप देखेंगे तो आपको मतलब पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो वहां से आपको डायरेक्ट हिमालयाज नजर नहीं आते। लेकिन जब लास्ट ईयर हमारा लॉकडाउन लगा था कोविड-19 की वजह से, तो क्या हुआ था, लोग 2-3 महीने में अपने घरों में रहे थे, पॉल्यूशन इंडस्ट्रीज बंद हो गई थी, पॉल्यूशन बिल्कुल खत्म हो गया था, तो हेज बिल्कुल नहीं रहा था, ठीक है। स्काई एकदम क्लियर हो गई थी, विजिबिलिटी एकदम क्लियर हो गई थी स्काई की, और चंडीगढ़ में रह के आप हिमालयाज को देख पा रहे थे कि वहां हिमालयाज है, बट हेज के कारण हम अब हिमालयाज को फिर से दोबारा से नहीं देख पाते। यहाँ कोई कंडेंसेशन नहीं होती है, याद रखना। स्मोक जो होता है हम अभी आने वाले स्लाइड्स में पढ़ेंगे, similar to haze but there is condensation in smoke. Haze में कोई कंडेंसेशन नहीं होती है, बट स्मोक में कंडेंसेशन होती है। जो सोर्सेज हैं हेज पार्टिकल्स के लिए वो आपके यहाँ पे देखिए फार्मिंग से भी मिलते हैं, ploughing in dry weather, traffic industry and wild fire से सब स्मोक पार्टिकल्स वगैरह मिल जाते हैं। फ्रेंड्स अब हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना की, स्मोक की, जिसके ऊपर क्वेश्चंस भी आया, वो क्वेश्चन भी आया वो आपके प्री में, और जो दिल्ली में जो बंदे मतलब यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे होंगे अराउंड नवंबर सॉरी अराउंड नवंबर दिसंबर बहुत अच्छा स्मॉग देखने के लिए मिलता है। स्मॉग का मतलब है स्मोक प्लस फॉग, कि जहाँ स्मोक भी हो और फॉग भी हो, स्मोकी फॉग बोलते हैं। Cause by burning of large amount of coal, coal burn करते हैं तो इससे बहुत सारे हमारे पास पॉल्यूटेंट्स के जो छोटे मोटे पार्टिकल्स होते हैं वो निकलते हैं। व्हीकुलर इमिशन एंड आपके इंडस्ट्रियल फ्यूम्स, यानी कि इनको हम प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स बोलते हैं। Smoke contain soot particles like smoke भी है, सल्फर डाइऑक्साइड भी है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी है। देख रहे हैं स्मोक की कंडीशन देख रहे हैं। और दिल्ली में तो आपने देखा होगा नवंबर दिसंबर के टाइम पे, और दिल्ली में वो चीज़ किसकी वजह से होती है, देखिए जो यहाँ हरियाणा पंजाब वेस्टर्न यूपी में आपके जब फार्मिंग होती है तो वीट सो करने के लिए क्या कर देते हैं कि जो उनका क्रॉप रेजिड्यू होता है, स्ट्रॉ होती है जो आपकी, वो जला देते हैं। उसके जलाने की वजह से आपका वो यहाँ दिल्ली के ऊपर और थोड़ा सा एनसीआर के ऊपर पूरा एयर स्टेगनेंट हो जाती है, और जो स्मोकी पार्टिकल्स होते हैं उस स्ट्रॉ बर्निंग के बाद जो स्मोकी पार्टिकल्स होते हैं वो दिल्ली के ऊपर आ जाते हैं, और वहाँ फिर विंटर स्टार्ट होती है तो फॉग भी हो जाता है, तो फॉग और स्मोक मिलकर आपका स्मोक बन जाता है। देखिए फ्रेंड्स, हमने स्मॉग पढ़ लिया है और मैंने आपको दिल्ली का भी एग्जांपल दिया था कि दिल्ली में भी स्मॉग होता है, आपका फॉग होता है और उसके अंदर स्मोक मिक्स हो जाता है, और वो ज़्यादातर आपका जो फार्मर स्ट्रॉ बर्न करते हैं वीट के सोइंग सीजन से पहले, तो उस स्ट्रॉ बर्निंग का जो आपका धुआं होता है, जो वो स्मोक होता है, वो सारा आपका दिल्ली के आसपास वाला एरियाओं में जमा हो जाता है, क्योंकि एयर उस टाइम पे कांस्टेंट हो जाती है और नवंबर दिसंबर में आपको देखने के लिए मिलता है। बहुत ही बुरी कंडीशन हो जाती है, और जो अस्थमा वगैरह के पेशेंट्स होते हैं उनके लिए तो बहुत बुरी कंडीशन होती है। चलिए अब ये <clears throat> एक और स्मोक, फोटोकेमिकल स्मोक जिसे हम कहते हैं, कैसे बनता है, क्या होता है, देख लेते हैं। इसे हम लॉस एंजलिस स्मोक भी बोलते हैं क्योंकि वहाँ हुआ करता था और वहाँ से इसका नाम आ गया। तो photochemical smog occurs most prominently in urban areas. ये देखिए स्मोक जो आपको मिलेगा वो इंडस्ट्रीज जो है आपकी अर्बन एरियाज में वहाँ ज़्यादा मिलेगा, जहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ जो ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्रीज हैं या फिर व्हीकल्स हैं इतने सारे, ठीक है। तो ये देखिए नाइट्रोजन जो ऑक्साइड है वो प्राइमरी एमिशन है। जो ऑटोमोबाइल्स होते हैं जब वो मतलब कंबशन होती है फ्यूल की तो वहाँ से नाइट्रोजन ऑक्साइड्स निकलता है। और फोटोकेमिकल स्मोक को हम आपका समर स्मॉग कहते हैं। जब ये कब बनता है, जब पॉल्यूटेंट्स जैसे कि नाइट्रोजन ऑक्साइड, ठीक है, एंड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, देखिए प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स बोला गया क्योंकि मेन कंट्रीब्यूटर है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और आपके नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये रिएक्ट करते हैं together in presence of sunlight, ठीक है। ये सनलाइट की प्रेजेंस में आपके रिएक्ट करते हैं कौन कौन, nitrogen oxide plus organic compounds, और एक गैस बनती है इनसे, कौन सी, ओजोन बनती है, जिसको हम सेकेंडरी पॉल्यूटेंट कहते हैं, is form. Secondary इसलिए क्योंकि पहले जो नाइट्रोजन ऑक्साइड और आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड्स डायरेक्ट सोर्सेज थे हमारे एटमॉस्फेयर में, जो आपके कोल कंबशन से, व्हीकुलर पॉल्यूशन, वाइकुलर पॉल्यूशन से आपके आ रहे थे वो रिएक्ट करते हैं सनलाइट के साथ, इसलिए फोटो कहा गया है, फोटो मतलब सनलाइट, ठीक है। और केमिकल्स आपके नाइट्रोजन ऑक्साइड्स वगैरह हैं, उससे आपका एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट जनरेट हो जाता है ओजोन, ठीक है। तो उसके बाद देखिए nitrogen dioxide plus sunlight plus hydrocarbons, ये आपका जो इनकम्प्लीट कंबंशन होता है आपके फ्यूल का, ठीक है, उससे आपके हाइड्रोकार्बन्स मिलते हैं, वो ओजोन बना जाता है। और ओजोन जो देखिए, एक आप सोच रहे होंगे अब ओजोन तो हमने जब सर आपने पढ़ाया था हमें स्ट्रेटोस्फीयर में जब लेयर्स कर रहे थे एटमॉस्फेयर की, तो ओजोन आपने स्ट्रेटोस्फीयर में बताया था, वो तो अर्थ के लिए बेनिफिशियल होती है क्योंकि यूवी रेज को आपके ब्लॉक करती है और अर्थ पे जो हम ह्यूमंस हैं बहुत सारे स्किन कैंसर से सेव करती है, ठीक है। यूवी रेज बहुत हार्मफुल होती है और ओजोन उसे ब्लॉक करती है। बट ये जो ओजोन आपकी बनती है ना यहाँ पे फोटोकेमिकल स्मोक में सेकेंडरी जो रिएक्शन से ओजोन बनती है आपकी, ये आपकी अर्थ के सरफेस पे बनती है, कहाँ पे, नियर the earth surface. और ये क्या रिजल्ट करती है, it results in global warming, क्योंकि ये एक ग्रीन हाउस गैस है। जब मैंने आपको ग्रीन हाउस गैसेस पढ़ाई थी तो भी मैंने आपको ये बताया था, ठीक है। तो इसकी वजह से आपका ये स्मोक वगैरह बन जाता है। और जो resulting smoke causes light brownish coloration of the atmosphere. देखिए आपने देखा होगा लाइट ब्राउनिश, हल्का सा आपको ब्लैक भी आपको नजर आता है, विजिबिलिटी रिड्यूस्ड हो जाती है, प्लांट डैमेज हो जाते हैं, आईज में इरिटेशन होती है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होती है, और जिनको अस्थमा और लंग्स वाली कोई भी ब्रोंकाइटिस वगैरह ये सारी प्रॉब्लम्स होती है उनके लिए तो मास्क पहनना मैंडेटरी हो जाता है, वरना वो लोग अस्थमा अटैक उनके आते हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं। फ्रेंड्स यहाँ मैंने पूरा दिखाया हुआ है कि फोटोकेमिकल स्मोक कैसे बनता है। नाइट्रिक ऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये जितने भी आपकी नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं जो आपकी आ रही हैं, प्लस आपके जो हाइड्रोजन कार्बन है, ठीक है, ये सन की प्रेजेंस में आपका क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं। जब सनलाइट की प्रेजेंस में रिएक्ट करते हैं तो क्या बनाते हैं, photochemical smoke oxidants consist mainly of. अब फोटोकेमिकल स्मोक बनाते हैं फोटोकेमिकल रिएक्शन के बाद, उसमें क्या क्या होता है, आपके पेन होता है, एल्डिहाइड्स होते हैं और एक्रोलाइन होता है, और आपका मेनली होता है ओजोन, जो कि आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट में सबसे ज्यादा काम आता है। अगर हम बात करेंगे अभी तो इफेक्ट्स ऑफ स्मोक की बात करते हैं हम। जो एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन है आपका लॉस एंजलिस का, बीजिंग का, दिल्ली में मैंने आपको एग्जांपल दिया था, मैक्सिको का, जितनी भी मेजर सिटीज है जहाँ इंडस्ट्रीज वगैरह हैं वहाँ ये होता है, ठीक है, एंड अदर सिटीज। ये एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन आपका और बढ़ जाता है किससे, इन्वर्जन से। इन्वर्जन, टेम्परेचर इन्वर्जन मैंने आपको पढ़ाया था, तो वैसा ही कुछ इन्वर्जन यहाँ होता है और उसकी वजह से और ये पॉल्यूशन इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि ये इन्वर्जन की वजह से ट्रैप कर लेता है किसको, पॉल्यूशन को क्लोज टू the ground, और वो काफी टाइम तक स्टेगनेंट रहता है आपके ग्राउंड के आसपास, और ब्रीदिंग में बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं और आईज इरिटेशन होती है, प्लांट्स के लिए भी बहुत हार्मफुल होता है। ये हाईली टॉक्सिक होता है ह्यूमंस को, सीवियर सिकनेस, शॉर्ट लाइफ और डेथ, ये लाइफ ईयर्स भी कम कर देता है आपके लिए। स्मोक क्या है, कॉम्बिनेशन है एक एयरबॉर्न पर्टिकुलेट मैटर का, जैसे कि आपका सूट हो गया, इनविजिबल टॉक्सिक गैसेस जैसे कि ओजोन है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है और कार्सिनोजेंस क्या होता है? कैंसर कॉजिंग एजेंट्स होते हैं, इससे कैंसर भी हो सकता है। Temperature inversion are accentuated and precipitation is reduce. देखिए टेम्परेचर इन्वर्जन बढ़ जाती है, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, उसकी वजह से आपका क्या हो जाता है, प्रेसिपिटेशन भी कम हो जाती है एंड स्मोक रिलेटेड हेज आपकी विजिबिलिटी भी कम कर देते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमने आपका पूरा उसके बारे में पढ़ लिया, स्मोक के बारे में पढ़ लिया, photochemical smoke, effects of smoke पढ़ लिए। अब हम फॉर्म्स ऑफ कंडेंसेशन पढ़ रहे थे, ये अभी तक सारी फॉर्म्स ऑफ कंडेंसेशन ही थी। स्मोक बस उसमें एक हेज नहीं था जिसमें कंडेंसेशन नहीं होती है। अब ये क्लाउड, ये भी आपका क्या है, कंडेंसेशन का एक फॉर्म ही है। मैंने आपको बताया था कि कोई भी चीज ग्राउंड सरफेस, अगर आपका सन उसको हीट करता है किसको, सरफेस को, तो जो एयर प्रेजेंट होती है नियर the earth surface, वो कंडक्शन से आपकी हीट हो जाती है, वार्म हो जाती है, और वार्म एयर आपकी लाइट होती है तो वो राइज करती है। जब वो राइज करती है तो कूल और एक्सपेंड करती है। एक्सपेंड कैसे करती है, कूल कैसे करती है, एडियाबैटिकली, ठीक है। जब वो एडियाबैटिकली कूल करती है तो यहाँ आके क्या बना देती है, through the process of condensation आपके क्लाउड्स फॉर्म हो जाते हैं और वही क्लाउड्स आपका प्रेसिपिटेशन करते हैं आफ्टर कंडेंसेशन, ठीक है। क्लाउड्स बन गए, कंडेंसेशन हो गई, सॉरी कंडेंसेशन से आपके क्लाउड्स बन गए, प्रेसिपिटेशन हुई आपकी रेनफॉल की फॉर्म में। चलिए, जो क्लाउड्स है वो आपका mass of minute water droplets. देखिए पहले भी मैंने बताया था कि आपके एटमॉस्फेयर में बहुत सारे आपके पार्टिकल्स होते हैं, जैसे कि आपके स्मोक पार्टिकल्स हो गए, डस्ट पार्टिकल्स हो गए, सॉल्ट पार्टिकल्स हो गए, ठीक है। ये सारे के सारे पार्टिकल्स आपके हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई हम इनको बोलते हैं, और ये आपका एक मतलब न्यूक्लियाई की <clears throat> surface की तरह एक्ट करते हैं। जब ये वाटर ड्रॉपलेट्स आपकी जब वाटर ड्रॉपलेट्स आपकी कंडेंस हो रही होती हैं, वाटर वेपर से वाटर ड्रॉपलेट आपकी बनती है और इन सरफेसेस, ये सरफेस की तरह एक्ट करते हैं हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई, और इन सरफेस पे आके वो जमा हो जाती है आपकी, इन सरफेसेस पे जमा होती रहती है और ऐसे आपका बहुत बड़ा एक क्लाउड फॉर्म हो जाता है। और जब ये जो पार्टिकल्स होते हैं आपके, ये वाटर ड्रॉपलेट्स जब बहुत सारी इकट्ठी हो जाती है एक एक पार्टिकल पे, जब ये उसको पकड़ नहीं पाते हैं, यानी कि जो इनकी पकड़ने की क्षमता है वो खत्म हो जाती है, और इनकी और फिर उसके बाद वो इन फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन नीचे गिरती हैं रेनफॉल वगैरह की फॉर्म में, ठीक है। तो ये है, तो ये टाइनी क्रिस्टल्स का बना होता है आइस का। देखिए जो मैंने आपको बताया था ना अभी हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई होते हैं, उसके अराउंड ये जो आपकी वाटर की ड्रॉपलेट्स होती हैं वो आके जम जाती हैं, ठीक है। तो ये टाइनी क्रिस्टल्स के बने होते हैं, found by condensation of water vapours in free air at considerable elevations, कुछ हाइट्स पे बनते हैं। और मैंने बताया आपका एडियाबैटिक कूलिंग से बनते हैं। Clouds are formed at some height over the earth surface, और बहुत सारी शेप्स होती है according to their height, expanse, density and transparency और ओपेकनेस। क्लाउड्स हमने चार टाइप के अंदर क्लासीफाई किए हैं। पहला सिरस, दूसरा क्यूमुलस, तीसरा स्ट्रेटस, चौथा निम्बस। एक एक करके हम इन सारों को देख लेते हैं। पहले हम पढ़ेंगे, ये देखिए आपका यहाँ देखिए जो लो हाइट के क्लाउड्स होते हैं वो आपके कौन सा देखने को मिलेंगे, वो आपके क्यूमुलस और स्ट्रेटस देखने को मिलेंगे। फिर जो आपके मिड वाले जो क्लाउड्स होते हैं, मिड वाले क्लाउड्स को आगे हम ऑल्टो लगा देते हैं। ऑल्ट मतलब मिड होता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब हाई जो क्लाउड्स हैं आपके वो सिरस क्लाउड्स हाई देखने के लिए मिलते हैं। देखिए सिरस सिरो क्यूमुलस हो गया, सिरस स्ट्रेटस हो गया, सिरस हो गया। अब जो निम्बो स्ट्रेटस या क्लाउड देख रहे हैं, ये आपका रेन बियरिंग क्लाउड है और ये आपकी रेन कराता है, ठीक है। उसके बाद एक और क्लाउड है आपका क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड आपका फॉर्म होता है फ्रंटल प्रेसिपिटेशन में और ये आपका रेन कराता है। देखिए इसका आप अगर एक्सटेंड देख पा रहे हैं ना फ्रेंड्स, तो जो है हमारे पास यहाँ आपको क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड दिख रहा है, इसकी एक्सटेंड देख रहे हैं आप कितना नीचे से, मतलब बिल्कुल लो से ऊपर हाई तक एक्सटेंड कर रहा है, ये ऐसे ही फॉर्म होता है। उसके बाद वन बाय वन करके हम इन क्लाउड्स के पढ़ते हैं। पहला क्लाउड है फ्रेंड्स हमारा सिरस। जो हमारा सिरस वाला ये जो क्लाउड है आप हमारा, ये आपका हाई एल्टीट्यूड क्लाउड्स होते हैं। मैंने अभी आपको फिगर में दिखाया था 8 किलोमीटर से 12 किलोमीटर तक ये मिलते हैं। थिन डिटैच्ड क्लाउड्स होते हैं, फेदरी अपीयरेंस होता है, व्हाइट में होते, कलर में होते हैं और ये हम ऑफन कॉल्ड मेयर्स टेल, ठीक है, ये टेल की तरह दिखते हैं, ठीक है। ये वाले देखिए फिगर में ऐसे कुछ ये क्लाउड्स दिखते हैं आपके। उसके बाद आपके क्यूमुलस क्लाउड्स यहाँ पे आ जाते हैं। क्यूमुलस क्लाउड्स आपके कॉटन वूल की तरह लग रहे हैं। ये तो आपको देखने को फिगर में देख के समझ ही आ रहा होगा कैसे होते हैं। 4000 से 7000 मीटर की हाइट पे मिलते हैं, यानी कि मिड जो होते हैं ये आपके मतलब सिरस और जो दूसरे वाले क्लाउड्स हैं आपके स्ट्रेटस क्लाउड्स के बीच में ये आपके मिलते हैं। इनकी एवरेज हाइट है। तो ये पैचेस में एग्जिस्ट करते हैं और can be seen scattered here and there. देखिए पैचेस में भी आपको देखने के लिए मिल रहे हैं, स्कैटर्ड भी मिल रहे हैं। तो ये इन क्लाउड की खासियत है। फ्लैट बेस होता है इनका और ये फेयर वेदर क्लाउड होते हैं, यानी कि कोई प्रेसिपिटेशन वगैरह ये वेदर में स्टेबिलिटी होती है जब ये क्लाउड्स आपके स्काई में होते हैं। उसके बाद हम थर्ड क्लाउड पे चलेंगे, आपके स्ट्रेटस क्लाउड्स होते हैं। इनका नाम जो इंप्लाई करता है ये आपके लेयर्ड क्लाउड है। स्ट्रेटा मतलब क्या होता है, स्ट्रेटिफिकेशन, ठीक है, ये हमने पहले ही पढ़ा था, यानी कि लेयर्स होती हैं, स्ट्रेटा मतलब लेयर्स होती हैं। तो ये लेयर्ड क्लाउड होते हैं, कवर करते हैं large portion of the sky और उनकी जो हाइट है 0 से 2000 मीटर तक होती है। देखिए ये लेयर्स में है आपके क्लाउड और बहुत ज़्यादा पोर्शन आपका कवर भी कर रहे हैं। उसके बाद हम देखते हैं जो ये क्लाउड्स होते हैं ये प्रोड्यूस करते हैं लाइट ड्रिजल और स्मॉल अमाउंट ऑफ स्नो, यानी कि बारिश तो करते हैं लेकिन बहुत ही हल्की बूंदें आएंगी या बहुत कम स्नो आएगी इनसे। ये जो क्लाउड्स है are generally formed either due to loss of heat, जो हीट लॉस होती है उसकी वजह से, और mixing of air masses with different temperature. देखिए जब हमने एयर मासेस कहा था हम मिक्स करते हैं, तो वो जब एयर मासेस एक दूसरे के साथ मिक्स होता है तो फ्रंट बनता है, फ्रंटल रेनफॉल होती है, तो वही ये लाइट ड्रिजल और स्मॉल अमाउंट ऑफ स्नो उसी की वजह से होती है, फ्रंटल रेनफॉल की वजह से। तो फ्रेंड्स हमने तीनों टाइप के क्लाउड्स पढ़ लिए। अब लास्ट पढ़ते हैं निम्बस। निम्बस मतलब होता है रेन बियरिंग क्लाउड्स। ब्लैक और डार्क ग्रे कलर के होते हैं, मिडल लेवल्स पे भी बनते हैं, very near to the surface of the earth भी बनते हैं, ठीक है, लो लेवल पे और मिडल लेवल्स पे आपके बनते हैं। ये एक्सट्रीमली डेंस एंड ओपेक होते हैं, सनरेज के थ्रू पास नहीं कर पाती हैं। और आपने कई बार देखा होगा बारिश के टाइम पे बहुत सारे क्लाउड्स आ जाते हैं और एकदम से अंधेरा टाइप फील होता है, कई बार हमने देखा है। Sometimes the clouds are so low that they seem to touch the ground, बहुत लो भी आ जाते हैं कई बार। शेपलेस मासेस होते हैं थिक वेपर्स के और बहुत अच्छी बारिश ये वाले क्लाउड्स हमारे कराते हैं, रेन बियरिंग क्लाउड्स इनको हम बोलते हैं। चलिए और थोड़ा सा क्लासिफिकेशन इन क्लाउड्स के बारे में देख लेते हैं। अब इनका कॉम्बिनेशन अगर हम चारों जो बेसिक टाइप्स हैं इनका कॉम्बिनेशन कर देते हैं तो हमारे हाई क्लाउड्स में हमारे पास सिरस देखने के लिए मिलता है, फिर साइरोस्ट्रेटस देखने के लिए मिलता है। देखिए साइरोस्ट्रेटस की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स मैं आपको बताता हूँ। जब साइरोस्ट्रेटस आपके स्काई में होते हैं तो स्काई मिल्की लगती है और जो सन और मून है वो शाइन करते हैं through it with a characteristic halo, यानी कि जो साइरोस्ट्रेटस होते हैं ओपेक नहीं होते निम्बस क्लाउड्स की तरह, सनरेज इनके थ्रू पास कर जाती हैं और एक कैरेक्टरिस्टिक हेलो फॉर्म होती है, ठीक है, मिल्की लगते हैं। और फिर हमारे तीसरे जो हाई क्लाउड्स है वो साइरो क्यूमुलस क्लाउड्स होते हैं। अब हम मिडल क्लाउड्स की बात करते हैं तो मिडल क्लाउड्स में हमारे आते हैं Altostratus and Alto cumulus. Alto का मतलब ही मिड होता है, ठीक है, जहां पे भी ऑल्टो आ जाए तो समझ जाना उनकी हाइट जो है वो मिड लेवल पे है। लो क्लाउड जो है हमारे स्ट्रेटोक्यूमुलस है, निम्बोस्ट्रेटस है। अच्छा, अब निम्बोस्ट्रेटस मैंने बताया था ये आपके रेन बियरिंग क्लाउड होते हैं, निम्बो का मतलब, और ये लॉन्ग ड्यूरेशन रेनफॉल क्लाउड है। उसके बाद अब लास्ट में हमारे पास clouds with extensive vertical development. मैंने आपको एक क्लाउड दिखाया था जो कि क्यूमुलोनिम्बस था। क्यूमुलस एंड क्यूमुलोनिम्बस जो क्लाउड्स होते हैं वो आपके एक्सटेंसिव वर्टिकल डेवलपमेंट होती है उनकी, थंडर स्टॉर्म क्लाउड कहते हैं उनको। वो रेनफॉल भी लेके आते हैं और बहुत थंडर स्टॉर्म लाइटनिंग वगैरह भी होती है इन क्लाउड्स में। और उसका जो टॉप होता है ना कॉलीफ्लावर की तरह टॉप होता है, often spreads out like an anvil, ठीक है। मैं आपको इनकी फिगर दिखाता हूँ। देखिए एनविल आपने कभी देखा होगा, वो जूते ठीक करने वाले होते हैं ना, आयरन का कुछ होता है उस पर रख के वो जूते ठीक करते हैं, उसको एनविल बोलते हैं। तो इसका जो कॉलीफ्लावर टॉप होता है वो हम एनविल की तरह हमें दिखता है। एक बार मैं फिगर दिखा दूंगा तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। ये देखिए क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स हैं ये आपके फ्रेंड्स। यहाँ देखिए, ये देखिए कैसे ऊपर जा रहा है शेप में, और फिर ये देखिए ये ऐसी शेप इसकी आ रही है कॉलीफ्लावर की तरह, और कभी कभी इसकी शेप आती है आपकी जो एनविल की शेप होती है ना, ऐसे ही कुछ शेप आती है, ठीक है। तो ये ऐसी शेप होती है, थंडर स्टॉर्म क्लाउड्स कहते हैं इन्हें, लाइटनिंग भी कराते हैं, ये रेनफॉल भी होती है। अब हम प्रेसिपिटेशन की बात करें तो यहाँ देखिए जो प्रोसेस होता है, continuous condensation in free air helps the condensed particles to grow in size. देखिए मैंने आपको बताया था जो आपके हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई होते हैं वो एक सरफेस प्रोवाइड करते हैं जो आपकी ड्रॉप्स, वाटर ड्रॉपलेट्स जो होती है उनके ऊपर आके गिरती रहती है, फ्रीज होती रहती है, और बहुत से जब कंटिन्यूस कंडेंसेशन होती रहती है तो वाटर ड्रॉपलेट्स उस सरफेस के ऊपर एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाती है, और जब वो पार्टिकल उन वाटर ड्रॉपलेट्स को होल्ड नहीं कर पाता है तो वो वाटर ड्रॉपलेट्स नीचे गिरती है इन फॉर्म ऑफ रेनफॉल। अब देखिए, when the resistance of the air fails to hold them against the force of gravity, मैंने बताया ना जब वो होल्ड करने के फेल हो जाता है होल्ड करने में तो अर्थ सरफेस पे गिरती है और उसे हम प्रेसिपिटेशन कहते हैं। So after the condensation of water vapours the release of moisture is known as precipitation. This may takes place in liquid और सॉलिड फॉर्म। आपको पता है सॉलिड स्नो आपके हो सकती है, हेल स्टॉर्म आता है तो हेल्स उसमें होते हैं, लिक्विड में आपका तो बताइए आपको रेनफॉल होती है। Precipitation in form of drops of water is called rainfall. और ये प्रेसिपिटेट रेनफॉल कब कहते हैं? जब आप जो ड्रॉप का साइज है वो 5 mm से ज़्यादा होता है। चलिए अब हम पढ़ते हैं कितने टाइप की रेनफॉल यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। अब यहाँ पे कुछ है जैसे कि रेनफॉल का जो ड्रॉप का साइज है वो कितना होना चाहिए, मोर देन 0.5 mm होना चाहिए। विराज किसे बोलते हैं? जो रेन ड्रॉप्स इवेपोरेट कर जाती हैं before reaching the earth surface. Drizzle, ये आपकी लाइट रेनफॉल होती है, इसका ड्रॉप जो साइज होता है वो लेस देन 0.5 mm होता है, याद रखना। मिस्ट, इवेपोरेशन होता है before reaching the ground leading to foggy weather. अब जो स्नोफॉल है आपकी, fine flakes of snowfall when the temperature is less than कब, 0 डिग्री सेल्सियस से कम होगा, यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट से कम होगा। स्लीट हमने पढ़ लिया था। हेल का जो आपका होता है वो उसके राउंडेड पैलेट्स होते हैं, हार्ड राउंडेड पैलेट्स होते हैं, और बहुत सारा डिस्ट्रक्शन भी कर देते हैं हमारी क्रॉप्स का, और भी वैसे भी विंडो पेन्स को भी नुकसान बहुत पहुंचाते हैं। 5 mm से 50 mm इनका साइज हो सकता है। फ्रेंड्स, अब जो हमारे फर्स्ट टाइप की जो हमारे पास रेनफॉल है वो कन्वेक्शनल रेनफॉल है। देखिए कन्वेक्शनल रेनफॉल में क्या होता है, ये हमारे पास ग्राउंड सरफेस है, यहाँ से ये हमारा सन है, हीट डायरेक्ट आ रही है सन रेज से, वो ग्राउंड को हीट कर रही है, ग्राउंड एब्जॉर्ब करता है सन की हीट को और बिकम्स हीटेड। अब जो एयर ग्राउंड के पास होती है वो कंडक्शन के थ्रू, ये जो सरफेस वाली हीट थी इससे जो हीट चली जाती है कंडक्शन के थ्रू, जो एयर सरफेस के पास होती है वो हीट हो जाती है। अब ये एयर आपकी वार्म हो गई है, वार्म एयर आपकी लाइट होती है, तो ये क्या करती है, आपकी वार्म एयर राइज करती है। और जब ये वार्म एयर है और ये राइज करेगी तो अपने साथ वाटर वेपर्स भी लेके जाएगी। क्या लेके जाएगी? वाटर वेपर्स भी लेके जाएगी। जब ये एयर ऊपर जाके आपकी वार्म एयर कूल डाउन होती है और वाटर वेपर्स क्या करते हैं, कंडेंस करते हैं टू फॉर्म वाटर ड्रॉपलेट्स, जो कि आपका क्लाउड बनाती हैं हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाइज की हेल्प से। और जब वो हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाइज आपका मतलब होल्ड नहीं कर पाते उन वाटर ड्रॉपलेट्स को, तब वो आपकी इन फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन यानी कि रेनफॉल की फॉर्म में आपकी नीचे आ जाते हैं। रेनफॉल टेक्स प्लेस, ऐसे जो रेनफॉल होती है, ये एयर जो ऊपर जा रही है वर्टिकली राइज कर रही है, इसको हम कन्वेक्शन बोलते हैं। और जो इस प्रोसेस से क्लाउड्स बनते हैं और उनसे रेनफॉल होती है उसको हम कन्वेक्शनल रेनफॉल बोलते हैं।
देखिए कन्वेक्शनल रेनफॉल मैंने आपको समझा दिया है। तो ये देखिए ये जो पॉइंट है आपके, ये आप खुद कर लेना। और जब आपकी कंडेंसेशन होती है तो क्यूमुलस क्लाउड्स, आपके क्यूमुलो निम्बस क्लाउड्स जो रेन बियरिंग क्लाउड्स होते हैं फॉर्म होते हैं। और ये जो प्रोसेस है इसमें latent heat of condensation release होता है। जब हीट रिलीज होती है यहाँ पे लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, ये दोबारा फर्दर हीट कर देती है एयर को और फोर्स करती है एयर को टू गो फर्दर अप, और उसकी वजह से फिर दोबारा कंडेंसेशन हो जाता है, ठीक है। उसके बाद convectional precipitation is heavy but of short duration. देखिए ये हैवी होती है but short duration, highly localised होती है and associated with minimum amount of cloudiness. ये कब होती है हमारी समर्स में, क्योंकि समर्स में ग्राउंड ज्यादा हीट होता है। कॉमन है ये इक्वेटोरियल डॉल्ड्रम्स के ऊपर, इक्वेटर पे, क्योंकि इक्वेटर पे आपका सन बिल्कुल ओवरहेड होता है, वहां ज्यादा आपका हीटिंग होती है लैंड सरफेस की, और इवेपोरेशन भी अच्छी देखने के लिए मिलती है। वार्म एयर ऊपर जाएगी, क्लाउड्स बनेंगे और जल्दी से रेनफॉल हो जाएगी। जैसे कॉन्गो बेसिन में, अमेजोन बेसिन में और जो आइलैंड्स आपके साउथ ईस्ट एशिया में, वहाँ रेनफॉल आपको देखने के लिए मिलती है। उसके बाद फ्रेंड्स फिर आपकी एक और रेनफॉल आती है आपकी, देखिए कन्वेक्शनल ये वाला हमने देख लिया है। अब सेकंड रेनफॉल की तरफ हम चलते हैं, ऑरोग्राफिक रेनफॉल। ऑरोग्राफिक रेनफॉल का मतलब है जो रेनफॉल आपकी होती है, देखिए जो ऑरोग्राफिक रेनफॉल है, पहले हम ये फिगर से समझेंगे। फिगर से देखिए क्या है, जैसे यहाँ पे आपका ओशन है, ये आपकी माउंटेन है, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, जो मॉइस्ट वार्म एयर होती है, जब ये saturated air, fully saturated air आपके माउंटेन्स की तरफ आती है तो वहाँ पे उसको स्लोप मिलता है, तो वो राइज कर जाती है। और ये एयर राइज करके क्या होता है, ऊपर की तरफ चली जाएगी, वार्म एयर है, मॉइस्ट है, तो राइज कर जाएगी हाई इन the sky, और वहां जाके जब ये वार्म एयर ऊपर जाके कूल करेगी, ठीक है, एक्सपेंड करेगी एडियाबैटिकली, फिर ये कंडेंस करती है, जो मॉइस्चर इसके अंदर होता है वो कंडेंस कर जाता है, जबकि जैसे कि एयर आपकी कूल होती है फ्रेंड्स। और देखिए प्रिवेलिंग विंड की डायरेक्शन देखिए माउंटेन की तरफ आती है, और यहाँ पे फिर क्लाउड्स फॉर्म होते हैं और ये इधर बारिश आपकी करा देती है। ये सारा फिनोमिना आपको पता है। जिस स्लोप पे बारिश होती है, जहां पे एयर आ रही होती है, उस स्लोप को हम बोलते हैं विंडवर्ड स्लोप, क्योंकि विंड इस तरफ से आई है और यहाँ पे आपको बहुत सारी रेन देखने के लिए मिलती है। अब देखिए यहाँ पे, अब ये जो आपकी एयर है जब वो आगे जाएगी, नीचे स्लोप पे उतरेगी दूसरी साइड, तो उसने मॉइस्चर तो यहाँ सेट कर दिया है, कूल एयर होगी, मॉइस्चर डिप्लीट कर गया होगा, अब वो नीचे आएगी। कूल एयर आपकी डेंस होती है तो वो डेंस एयर क्या करती है, नीचे की तरफ बैठती है, सिंक करती है। वार्म एयर लाइट होती है तो वो ऊपर की तरफ राइज करती है। तो अब जब ये यहाँ से निकलेगी तो एयर के पास कोई मॉइस्चर नहीं है फ्रेंड्स। अब जब यहाँ कोई मॉइस्चर देखने को नहीं मिलेगा तो यहाँ कोई बारिश नहीं होगी। इसको बोलते हैं हम ड्राई लीवर्ड स्लोप। और इस ड्राई लीवर्ड स्लोप पे रेन शेडो रीजन है, यहाँ पे कोई रेन देखने को नहीं मिलती है। और ऐसे ही रेन शेडो रीजन के आगे जो एरिया पड़ता है वहाँ पे कई सारे आपके डेजर्ट्स बने, क्योंकि यहाँ पे बारिश नहीं होती। जैसे कि पैटागोनिया डेजर्ट अर्जेंटीना में आपका eastern slopes of the Western Ghats. देखिए जो आपके वेस्टर्न घाट्स है ना, ये आपका कोस्ट है, वेस्टर्न कोस्ट है, मान लीजिए इसको वेस्टर्न घाट्स लगा लीजिए इसको, ठीक है। यहाँ पे बारिश हो जाती है। इस साइड आते आते क्या होता है आपका जो ईस्टर्न साइड है वेस्टर्न घाट्स की, जब हम पढ़ेंगे आपका जो इंडियन geography में आएगा तब भी थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा आपको ये वाला। तो जो ईस्टर्न साइड है, ईस्टर्न स्लोप्स है आपके वेस्टर्न घाट्स के, वो भी आपके कैसे रह जाते हैं, ड्राई रह जाते हैं। इसको हम रिलीफ रेन भी कहते हैं। अब जो विंड डिसेंड करती है on the leeward side is heated adiabatically, ये विंड आपकी हीट होती है, वार्म हो जाती है, एडियाबैटिकली हीट होती है, and is called katabatic wind. और ये जो कैटाबैटिक विंड होती है, अगर यहाँ पे कुछ आपकी स्नो वगैरह होती है, नीचे जाते हुए आपकी स्नो को मेल्ट कर देती है, क्योंकि क्या हो जाती है, हीट हो जाती है, वार्म विंड बन जाती है और ये स्नो को मेल्ट कर देती है। और बहुत सारे डेजर्ट्स मैंने जैसा कि अभी आपको बताया इस रीजन में आपको देखने को मिल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो सब सारा कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है ये मैंने आपको पहले ही दिया हुआ है। और जो रेन शेडो एरिया की बात हम कर रहे हैं, जहाँ पे रेनफॉल बहुत कम होती है, ना के बराबर होती है, वहाँ कुछ एरिड और सेमी एरिड रीजन्स वो उस रेन शेडो इफेक्ट के डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस होते हैं। उनका एग्जाम्पल मैंने अभी आपको फ्रेंड्स दिया है। और इसी को हम ओरोग्राफिक प्रेसिपिटेशन कहते हैं। देखिए हमने ओरोजेनी पढ़ा होगा, orogeny means mountain building. Orographic precipitation आपकी क्या हो गई, जो रेनफॉल आपकी स्लोप, जो एयर है आपकी वो स्लोप से राइज कर रही है और माउंटेन्स पे होती है, उसको हम ओरोग्राफिक प्रेसिपिटेशन कहते हैं। तो फ्रेंड सेकंड टाइप ऑफ जो हमारी थर्ड टाइप की रेनफॉल है उसे फ्रंटल रेनफॉल कहते हैं। फ्रंटल का मतलब आपके जो फ्रंट बनने से होती है। और फ्रंट कब बनेगा, जब आपका एक जो एयर मास है, ये देखिए कोल्ड एयर मास है आपका, यहाँ कोल्ड एयर मास जा रहा है, यहाँ आपका ये जो वार्म एयर है, ठीक है। तो जब cold air mass warm air की तरफ, एयर मास की तरफ जाता है, तो जो एयर मास आपका जाता है उसे ही बस वही फ्रंट बनता है। जो कोल्ड एयर मास यहाँ पे मूव कर रहा है वार्म एयर फ्रंट की तरफ, तो जो फ्रंट बनेगा वो कौन सा बनेगा, कोल्ड फ्रंट बनेगा। और हमेशा आपको पता है कोल्ड एयर मास जीत जाती है, क्योंकि कोल्ड एयर मास क्या करती है, ये वार्म एयर को, कोल्ड एयर डेंस होती है, वार्म एयर लाइट होती है, तो कोल्ड एयर की डेंस होने की वजह से वार्म एयर हमेशा राइज कर जाती है। जब वार्म एयर राइज करती है, पूरा फिनोमिना आपको पता है, क्लाउड्स बन जाते हैं और यहाँ पे आपकी प्रेसिपिटेशन यानी कि रेनफॉल हो जाती है। उसी रेनफॉल को हम फ्रंटल रेनफॉल कहते हैं। फ्रेंड्स आपकी ये फिर यहाँ पे साइक्लोनिक रेनफॉल है। देखिए ये साइक्लोनिक रेनफॉल कन्वेक्शनल रेनफॉल होती है लार्ज स्केल पे। साइक्लोनिक रेनफॉल जो प्रेसिपिटेशन होती है ट्रॉपिकल साइक्लोन में वो आपकी कन्वेक्शनल टाइप की होती है, और जो टेम्परेट साइक्लोन में आपकी होती है वो आपकी फ्रंटल रेनफॉल होती है, फ्रंटल एक्टिविटी की वजह से होती है। तो फ्रेंड्स ये जो साइक्लोनिक रेनफॉल है ये आपको ज़्यादा समझ में आएगा। हम नेक्स्ट लेक्चर में आपके साइक्लोन वाला टॉपिक लेंगे, तो वहाँ आपको साइक्लोनिक रेनफॉल अच्छे से समझ में आएगी। तो अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए tata bye bye, take care. और हाँ, जब ये क्लाइमेटोलॉजी खत्म हो जाएगी तब हम आपको जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है क्लाइमेटोलॉजी के वो सारे एक ही लेक्चर में करा देंगे। चलिए बाय बाय, टेक केयर।